आतंकी हमले में शहीद हुए 40 जवानों का दर्द भारत वासियों के सीने में ज्वाला बनकर तहक रहा है। बड़े बूढ़े बच्चे सभी एक सुर में बदले की मांग कर रहे हैं। देश की सडके पाकिस्तान, मुर्दाबाद, हिंदुस्तान, जिंदाबाद के नारों से गून जुठी हैं। आतंकी पुतले भूके जा रहे हैं। कैंडल मार्च निकालकर शहीदों को श्रधानजली अर्पित की जा रही है। देखिए वारानजी की ये तस्वीरें। देखिए मासूमियत से भरे इन बच्चों का गुस्सा। बच्चों के हाथों में उनकी भावनाओं की तख्ती हैं। और कंधों पर पाकिस्तान की अर्थी। पाकिस्तान! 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 अब प्योके भी आजाद चाहिए एसी ही कुछ तस्वीरे अंबेड़कर नगर जिले में भी देखने को मिले यहाँ युवाओं और स्कूली शात्रों ने पाक और आतंकवाद का पुतला जला कर अपनी नाराज़गी जाहिर करें और पाकिस्तान से सभी व्यापार को ततकाल बंद करने की मांग की हर्दोई में भी युवाओं ने कैंडल जलाई और जोलोस निकाला कहा कि पूरा देश बदला मांग रहा है लखनाओ में भी व्यापारियों ने कैंडल मार्च निकाल कर शहीदों को श्रधांजली अर्पित की और आतंकवाद के खिलाफ रोश जदाये